हलो और विलकम फ्रेंट्स लीब्रा ट्याल्क में हम VLOOKUP और HLOOKUP का यूज सिखेंगे और बहुत ही आसान तरीका है तो आए देखते हैं इसको कैसे करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक छोटा सा डेटा है यह तो बड़ा ही छोटा सा डेटा है अगर बड़ा भी डेटा हो त किसी एक सब्जेक्ट का मार्क्स या टोटल मार्क्स या कुछ भी एक टाइटिल यहां से भी सेलेक कर लेता हूं और यहां रख लेता हूं इसको ठीक है अब हमें इसी के बेस पे कैलकुलेट करना है अब सब्पोच किजिए VLOOKUP क्या है वर्टिकली लुक अप करता है तो य यहां पर बात है लीबरा कैलकी तो तरीका सेम है देखिए यहां पर इस पर क्लिक कीजिए हम किसको खोज रहे है सचिन को खोज रहे है तो सचिन को हमने सेलेक्ट किया कॉमा दिया ठीक है इसके बाद कहा से खोज रहे है तो इसी पूरे टेबल से हम कहीं से खोज रहे होंग ठीक है? Column number कौन सा है? जिसमें यह लिखा हुआ है तो अभी क्या करेंगे हम? Column index number पता करेंगे तो यह पहले column में होगा जो भी होगा जैसे हमें Total marks चाहिए ठीक है? तो यह Total marks को ही हम select कर सकते हैं चाहे तो यह हम यहाँ पे column number दे सकते हैं से मैं पहले column number दे के बताता हूँ देखिए यहाँ पर यह column number one है यह two है यह three है यह four है यह five यह six और यह seven तो अगर हम यहाँ पर seven देते हैं कॉमा देते हैं आपको पता है exact match के लिए हमें सा zero लिखा जाता है अगर आपको approximate चाहिए तो one लिख सकते है इसको अब close किया enterprise किया तो यहाँ पर 227 marks आ रहे हैं यह किन के हैं सचीन के हैं देखिए हैं या नहीं है न अब देखिए अगर मैं इसको change कर देता हूँ ठीक है इसको हटा देता हूँ देखिए यहाँ से इसको मैं delete कर रहा हूँ सचीन को हटा दिया मैंने अभी यहाँ ने आ गया not applicable अब कोई कोई और name मैं आपे लेया के रख देता हूँ ठीक है क्लिक किया हमने इसको copy किया और यहाँ पर लेया के कोई और name हमने रख दिया ठीक है तो अभी रितेज के कुल कितने marks हैं 168 यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है तो यह total marks है अभी इसको हटा देता हूँ मैं यानि कि यहाँ से delete करता हूँ इसको हटाता हूँ total marks हटा दिया हमने हमें क्या चाहिए subject 2 का marks यह तो यह subject 2 को select कीजिए और यहाँ पर लेया के paste कर दीजी आप ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हैं यह subject 2 का marks है ठीक है तो कैसे करेंगे इसको यहाँ पर यह पूरी चीज हटा नहीं हो होगा ठीक है अब यह हम इसको delete करते हैं is equal to we look up लगाते हैं ठीक है और we look up लगाने के बाद हम किसको खोज रहे हैं हम subject 2 को खोज रहे हैं ठीक है यह select कि हमने अच्छा vertically look up करेगा ठीक है यह ध्यान रखिएगा यह कभी भी अगर आप subject 2 को select करेंगे तो यहाँ पर आपको h look अब कैसे use करेंगे वो दिखाता हूँ ठीक है यहाँ भी look up नहीं बलकि h look up लिखा हमने ठीक है और h look up लिखने के बाद जहां पर क्या करेंगे subject 2 को select कर लिया कॉमा दिया कहां मिलेगा यहीं कहीं पूरे table में मिल जाएगा यह select कर लिया हमने f4 दबागे fix किया कॉमा दिया ठीक है अब यहाँ पर row number हमें पता करना है ठीक है रितेस कौन से row में है तो यह है पहला दूसरा तीसरा चौता पाचवा और यह छटा जानी कि रितेस जो है छटे row में है कॉमा दिया zero दिया exact match के लिए बंग किया enterprise किया तो यहाँ रितेस के subject 2 में marks है वो 27 marks है आईए देख रहा हूँ subject 3 लिखता हूँ ठीक है यहाँ लिखता हूँ subject 3 लिख दिया enterprise किया अब subject 3 में रितेस के कितने marks है 42 तो यहाँ पे अपने आप इस तरह से आता जाएगा उमीद करता हूँ यह बात आपको समझ में आ रही होगी कि h look up क्या काम करता है और v look up अब दिखिए यहाँ पे h look up का formula लगा हुआ है यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ देखिए यह h look up का formula है ठीक है तो इस तरह से आप libra calc में h look up का formula और v look up का formula दोनों use कर सकते हैं बहुत ही असानिक साथ उमीद करता हूँ video अच्छी लगेगी thank you for watching this video